करता हूँ। आज हम वीबीए माइक्रो Programming में आपके साथ बात कर रहे हैं कोड कंसेप्ट, कोडिंग क्या करें। देखिए, सबसे पहले हम यहाँ इंसर्ट करते हैं मॉड्यूल्स, और मॉड्यूल इंसर्ट करते हैं यहाँ पे सब्जेक्ट, और यहाँ पे आर आर करते हैं, ब्रैकेट ओपन क्लोज। कोई माइक्रो नेम दे दीजिए। माइक्रो नेम में क्या क्या होना चाहिए तो ये बताई थी आपको मैंने। तो कोडिंग बेसिकली
जी सर।
जी सर।
चार मेन्स होता है, work, books, sheets, range
Application.
and application. ये चार चीजें होती है। तो हम एप्लीकेशन को फिलहाल होल्ड करते हैं, वन बाय वन समझते हैं। वर्कबुक के बारे में समझते हैं सबसे पहले। जैसे एक नई फाइल ऐड करनी हो तो कोड लिखेंगे वर्कबुक डॉट ऐड, ये नई फाइल ऐड कर देंगे, कंट्रोल एन कर देंगे। अब मुझे उसी फाइल को सेव करना है। हालांकि सेव करने का कोड होता है आपका यहाँ पे कि वर्क बुक्स, और इसके अंदर में हम डालेंगे book one dot X L S X, जो भी एक्सटेंशन हो, डॉट सेव एज, और यहाँ पे जिस फोल्डर में सेव करना है, जैसे डी ड्राइव के अंदर दो हज़ार तेईस के अंदर one two three dot X L S, समझे? फाइल को सेव कर देगा।
ओके।
लेकिन प्रॉब्लम ये है कि मैं जिस फाइल को क्रिएट किया है उस फाइल को सेव करूँ, क्योंकि हर बार जो फाइल ओपन हो ऐड होगी वो बुक वन तो नहीं होगी ना सर,
जी सर।
वो बुक टू भी हो सकती है, बुक थ्री भी हो सकती है, बुक फोर भी हो सकती है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं वर्क बुक्स, नहीं वर्क बुक नहीं, यहाँ पे active work books book sorry और डॉट सेव एज, समझे? क्यों क्यों ऐसा एक्टिव वर्कबुक क्यों हुआ?
इससे क्या हो जाएगा सर?
देखिए, सबसे पहले एक कंट्रोल एन करके फाइल ओपन करें, और जाहिर सी बात है Excel में जैसे मैंने यहाँ पे न्यू पे क्लिक करके ब्लैंक वर्कबुक लिया, तो जो फाइल खुली है बुक टू वही ओपन है, सामने एक्टिवेट है।
हाँ।
जी सर।
तो एक्टिवेट जो है डायरेक्ट इसको पैचअप कर लेगा और इसको सेव एज कर देगा, समझे?
जी। जो भी ओपन होगी।
हाँ, देखिए फाइल सेव करने का कोड ये है कि वर्कबुक, वर्कबुक के डिटेल, सेव एज और सेव एज की डिटेल, मतलब कि मेंबर, सॉरी हाँ क्या बोलते हैं उसको, object, object detail, member, member detail.
बट प्रॉब्लम क्या होती है, कभी कभी ऑब्जेक्ट हमारा फिक्स नहीं होता है। जैसे कि इस केस में कि जब भी फाइल ऐड होगी वो हमेशा एक नई वर्कबुक बनाएगी, उसका नेम बुक वन नहीं होगा, book two, book three, book four, book five हो सकता है, बट कोई गारंटी नहीं है। बट हमें इतना पता है कि वो फाइल जब सेव एज होगी, सॉरी ऐड होगी, वही एक्टिवेट होगी।
हुँ।
जो फाइल ऐड होगी वही एक्टिवेट होगी। तो हमने बोला active workbook dot save as और हमने यहाँ पे पाथ दे दिया, समझे?
वही एक्टिवेट हो गई। राइट।
जी सर।
अब क्वेश्चन ये आता है कि हमें पता है कि मुझे वन टू थ्री नाइन की फाइल ऐड करनी है, तो हम यहाँ पे डायरेक्ट लिख देंगे workbooks dot add dot save as, समझे? तो ये फाइल को सेव करते हुए ऐड कर देगी।
मतलब दोनों कोड को हमने एक कर दिया।
हम्म तो आप आप समझ लीजिए, अब सिचुएशन हिसाब से समझते हैं। हम फाइल ऐड करेंगे, उसके बाद कुछ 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 काम करेंगे, उसके बाद फाइल को सेव एज कर देंगे, समझे?
हुँ।
मैं ऑलरेडी फाइल पे काम कर रहा हूं, फाइल फिक्स है हमारा, उसको सेव एज करने के लिए इस तरह का कोड लिखेंगे। और मुझे फाइल सेव किया हुआ ही ऐड करना है तो हम इस कोड को कर देंगे। तो चारों लाइन समझ में आ गई, कब यूज करेंगे?
सर पहल, पहली जो है <clears throat> active workbook जिस पर काम कर रहे हैं ना सर।
जी हाँ, उसको सेव एज कर देगा, एक पर्टिकुलर फाइल को सेव एज करेगा और ये फाइल ऐड करते हुए सेव एज कर देगा।
अच्छा, नई नई बनाते हुए करेगा ये लास्ट वाला।
जी जी जी, ठीक है।
Okay okay.
अब मुझे बात आती है कि इस फाइल को सेव करना, जस्ट कंट्रोल एस करना है, सेव एज नहीं करना है। तो दो तरीके हैं। अगर आपको फाइल का नाम पता है, यहाँ लिखेंगे वर्क बुक्स और यहाँ पे बुक वन टू थ्री जो भी फाइल नेम है, data वन जो भी है, उसको कर दीजिए सेव, ठीक है। बट मुझे फाइल का नाम पता नहीं, लेकिन इतना पता है कि उसी फाइल पे काम हो रही है, वही फाइल अभी एक्टिव है, तो आप एक्टिव वर्क यूज करना। तो फाइल पे कुछ भी करने के लिए हम दो कोड यूज करते हैं, पहला ए वाला कोड और दूसरा ए वाला कोड।
हुँ।
जब फाइल का नेम पता है तो इस वाले कोड को यूज करते हैं, फाइल का नेम पता नहीं है लेकिन फाइल एक्टिवेट है तो इस कोड का यूज करते हैं, समझे? जैसे कि मुझे फाइल को ओपन करना है, हम नई फाइल नहीं, हम पुरानी फाइल ओपन करते हैं, यहाँ लिखेंगे वर्क बुक्स डॉट ओपन, और कहां से ओपन करना है तो डी ड्राइव के अंदर
हुँ।
two thousand twenty three, उसके अंदर D T dot X L S X. तो ये फाइल ओपन कर देगी डी ड्राइव में जाके, माने कंट्रोल ओ करेगी, डी ड्राइव में जाएगी, फाइल सेलेक्ट करेगा, ओपन कर देगा। ऐसे जनरली हम लोग ओपन करते हैं, समझ गए।
जी सर।
अब ओपन हुई तो क्लोज भी करना होगा, तो क्लोज करने का कोड क्या है? तो क्लोज करने का कोड ये है, हम लिखेंगे यहाँ पे work books work books dot यहाँ पे book one dot X L S X dot close.
Close.
अब जब भी हम कोई फाइल क्लोज करते हैं तो मुझसे पूछता है do want to save, don't save and save, क्या सर?
हाँ।
तो यहाँ पे हमें ट्रू फॉल्स देना होगा।
हम्म।
ट्रू it means file को सेव करना है, फॉल्स मतलब फाइल को सेव नहीं करना है।
नहीं करना है।
लेकिन अगर फाइल का नेम पता नहीं है लेकिन फाइल एक्टिव है तो सेम कोड लिखेंगे यहाँ पे active work books dot close.
Workbook dot close.
अच्छा, एक्टिव वर्कबुक में कभी एस नहीं लगेगा, वर्कबुक होगा,
राइट, हाँ।
डॉट ट्रू, समझे? अब बात करते हैं एक फाइल से दूसरे फाइल पे जाने की।
जी सर।
जैसे यहाँ पे मान लीजिए कि दो फाइल खुली, book one and book two. तो अगर मैं बुक वन पे हूं तो ऑल टैब करके बुक टू पे जाऊंगा ना, क्या सर करते ना ऑल टैब स्क्रीन चेंज।
हम्म। हाँ सर।
राइट।
तो इसके लिए लिखेंगे वर्क बुक्स और इसमें उस फाइल का नाम कि book two dot X L S X और डॉट एक्टिवेट, या फिर लिखेंगे Windows Windows और इसके अंदर में बुक टू, इसमें एक्सटेंशन डालने की जरूरत नहीं है, डॉट एक्टिवेट। तो ये Windows वाला क्या करेगा, ये व्यू में कमांड के अंदर स्विच विंडो है ना, इस लिस्ट को फॉलो करेगा। और ऊपर वाला कोड जो है वो ऑल टैब जो हम लोग करते हैं ना, इसको इसको फॉलो करेगा, समझ गए?
ओके।
सर एक बार दोबारा बता दो, लास्ट वाला समझ नहीं आया मुझे।
विंडो वाला सर, विंडो वाला बता दो।
विंडो वाला आपका Excel के व्यू मेनू बार के अंदर स्विच विंडो होता है, स्विच विंडो के अंदर इस लिस्ट को फॉलो करेगा,
हम्म हम्म। राइट। ओके।
इसलिए इसमें एक्सटेंशन डालने की जरूरत नहीं है।
ओके। नहीं है।
बट ये जो है ऑल टैब को करेगा तो एक्सटेंशन डालने की जरूरत है।
समझ गए?
ओके।
जी सर।
अब आप फाइल को प्रोटेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ समझ आ गया ना कि एक्टिव वर्कबुक कब लगाएंगे और फाइल कब लगाएंगे, दोनों समझ में आ गया? वर्कबुक कब लगाएंगे।
जी, बिल्कुल।
जी सर।
अब मान लीजिए मुझे एक्टिव वर्कबुक को प्रोटेक्ट करना है, active workbook dot protect और यहाँ पे हमने पासवर्ड डाल दिया। ये पासवर्ड कौन सा होगा? ये जाएगा रिव्यू टैब के अंदर और प्रोटेक्ट वर्कबुक। इसको प्रोटेक्ट करने से क्या होगा कि सीट वगैरह इंसर्ट वगैरह नहीं होगा, डिलीट विलीट नहीं होगा, समझे? लेकिन मुझे फाइल की
ओके।
हुँ।
ओपनिंग पासवर्ड डालनी है, तो ओपनिंग पासवर्ड डालते डालनी है तो आप जब सेव एज करेंगे ना, तो सेव एज करते समय यहाँ पे पासवर्ड दिख रहा है आपको, तो comma comma password one two three read write password two three डाल दीजिए।
हाँ sir ji.
रीड ओनली करना है तो ट्रू फॉल्स कर दीजिए। तो इस तरह से आप कॉमा कॉमा करके अपनी इनपुट्स दे सकते हैं। जो नहीं डालना है उसको ब्लैंक छोड़ दीजिए, जो डालना है उसको डाल दीजिए, समझ गए? लेकिन ये तो सेव एज करना पड़ेगा ना, मैं बिना सेव एज के कैसे पासवर्ड डालूं?
Okay.
तो उसके लिए कोड डलेगा active workbook dot password equal to one two, या टेक्स्ट है तो इन्वर्टेड कॉमा में जैसे at A B C at the rate one two three, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना होगा, इसके लिए ये जाएगा फाइल मेनू बार के अंदर, ये जाएगा आपका ऑप्शंस के अंदर, ये जाएगा, हम आपकी ऑप्शन नहीं, फाइल के अंदर, इन्फो के अंदर, वर्क प्रोटेक्ट वर्कबुक, और यहाँ पे encrypt with password, encrypt with password,
Okay. Password.
Password.
ठीक है,
हाँ जी।
क्लियर है?
Ji sir.
कोई डाउट इसमें?
No sir.
No sir.
अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि इससे पहले किसी भी जगह पे हमने इक्वल यूज नहीं किया, यहाँ पे इक्वल क्यों यूज किया? देखिए जैसे मैंने बताया आपको कि ये होता है हमारा मेथड, ये होता है हमारा प्रॉपर्टी, सॉरी ये होता है आपका ऑब्जेक्ट, ये होता है हमारा मेंबर।
Hmm.
मेंबर दो तरह के होते हैं, पहला होता है प्रॉपर्टीज, दूसरा होता है मेथड। तो मेथड में हमेशा स्पेस देने पे क्या होता है, इस तरह का सजेशन आ जाता है, ठीक है ना, और प्रॉपर्टी में नहीं आता है तो हमें इक्वल देना पड़ता है। तो कैसे आइडेंटिफाई करें? तो मेथड हमेशा स्पेस देने पे आपको सजेशन दे देता है, या फिर जैसे आप डॉट करके लगाते हैं ना, तो ये आपका जो हैंड का निशान दिख रहा है ना, इसको प्रॉपर्टी बार कहते हैं, और जहां पे इस
हम्म। राइट।
ओके।
तरह का जो ये दिख रहा है ग्रीन सिंबल, उसको मेथड कहते हैं।
हम्म।
तो मेथड में स्पेस होता है और प्रॉपर्टी बार में इक्वल होता है।
हम्म।
और प्रॉपर्टी दो तरह
मेथड में स्पेस हो गया, प्रॉपर्टी बार में
इक्वल हो,
इक्वल।
और प्रॉपर्टी दो तरह के,
मैथ मैथ <clears throat> method में स्पेस होता है सर।
हम्म।
जी हाँ, प्रॉपर्टी दो तरह के होते हैं, information लेने वाले
ओके।
हम्म।
और information देने वाले। जो information लेने वाले हैं तो इसे ले लिए, और देने वाले, जैसे कि हमने यहाँ पे लिख दिया F equal to active work book book dot name, तो फाइल का नेम एफ पे स्टोर हो जाएगा।
देने वाले।
या F F N equal to active work book dot path. और यहाँ देखिए स्पेलिंग मिस्टेक है, है ना,
जी सर।
हम्म।
इसलिए कैपिटल नहीं हुआ। जब स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होगा तो देखिए कैपिटल हो जाएगा। तो इसलिए हमेशा स्मॉल लेटर में आप क्या करेंगे, टाइप करेंगे, टाइटल केस में नहीं करेंगे,
टाइप करें। ओके।
ठीक है। ऐसे हमारे पास F L equal to active work book dot full name, ठीक है।
वर्कबुक की स्पेलिंग गलत।
क्या हो गया यहाँ पे, समझ गए?
जी सर।
हाँ जी।
क्लियर है, इसमें कोई डाउट?
तो ये ये वाली सर हुई information लेने वाली,
जी हाँ
क्योंकि इसमें स्टोर कर रहे हैं ना।
जी हाँ। तो वर्कबुक समझ में आ गया, वर्कबुक कोई डाउट है?
ओ, नहीं सर।
अब चलिए शीट्स को पढ़ते हैं, दो ही पढ़ेंगे, ज्यादा नहीं पढ़ेंगे आज, क्योंकि आप कैच भी तो करोगे, पता चला कि मैं पढ़ाते जा रहा हूँ, आप जी सर जी सर करते जा रहे हैं।
हम्म। राइट सर।
जी जी।
अब शीट्स को देखते हैं। देखिए शीट्स जो है हमेशा शीट्स का जो नेम है ना, दो नाम होता है, property name and caption name. जैसे यहाँ पे देख रहे हो sheet one, sheet two, sheet three.
बिल्कुल।
अब मैं इसको मान लीजिए जैन कर दिया तो ये हमारा हो जाता है कैप्शन नेम। यहाँ देखिए क्या आ गया, कैप्शन नेम आ गया ना।
हम्म।
हम्म।
और जो ब्रैकेट से पहले sheet one, sheet two, sheet three है प्रॉपर्टी नेम। मतलब कैप्शन नेम तो कोई भी एक्सेस कर सकता है, बट प्रॉपर्टी नेम सिर्फ कौन एक्सेस करेगा? प्रोग्रामर, जो वीबीए कोड को एक्सेस करेगा,
हम्म।
ओके।
ठीक है ना। हाँ, ऐसा कि क्या आपका जैसे हमने कैप्शन नेम चेंज किया तो क्या प्रॉपर्टी नेम भी चेंज हो सकता है? जी जरूर चेंज हो सकता है। कैसे? सिलेक्ट कीजिए और प्रॉपर्टी बार में जाइए और यहाँ से नाम चेंज कर दीजिए, ठीक है।
हम्म।
अब मुझे मान लीजिए कि मुझे जैन सीट पे जाना है, तो उसके क्या तरीके हैं, कैसे? इसका प्रॉपर्टी नेम सीट वन है तो मैं यहाँ लिख दूंगा शीट वन डॉट सेलेक्ट या
हम्म।
हम्म।
फिर sheets Jan dot
Jan dot select.
Select.
Select या फिर sheet one dot select.
Dot select.
अब बोले क्या कैसे हुआ? तो ये तो प्रॉपर्टी नेम से हुआ, ये कैप्शन नेम से हुआ, ये सीक्वेंस नंबर से हुआ।
बिल्कुल। हम्म।
तो वन क्यों दिए? क्योंकि जैन पहले नंबर पे है,
ओके।
ठीक है। अगर जैन को उठा के मैं थर्ड पे यहाँ पे दे दूं तो फिर मुझे यहाँ पे तीन करना पड़ेगा।
हम्म। तो शीट टू पहला हो जाएगा।
हाँ, शीट टू पहले आ जाएगा, शीट थ्री पे चले जाएगा, तब जाके जैन पे जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
तो समझ जाइए, अगर आपका सीट का नेम फिक्स ना हो, जैसे Jan, Feb, March, April, sheet change होते रहा, सीट का नेम चेंज होते रहा, सीट फिक्स है, सीट जो है वही है, बस रिनेम कर रहे हैं आप, तो आप उसकी प्रॉपर्टी नेम से जाए, क्योंकि कल के डेट में मैं जैन को कर दिया फाइव, तो फिर आपको कोड चेंज करना पड़ेगा ना, यहाँ पे जैन को फाइव करना पड़ेगा
हम्म। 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 हम्म।
बिल्कुल।
जी।
राइट।
क्या?
जी सर।
तो उस केस में हम प्रॉपर्टी नेम से चलेंगे। लेकिन कभी कभी क्या होता है, हमारा कॉमन नेम होता है, जैसे कि data, और data जो किया वो हमारा सीट फिक्स नहीं है, हम सीट डिलीट करते रहते हैं, इंसर्ट करते रहते हैं, नाम फिक्स है कि नाम data होगा, क्योंकि जैसे सीट इंसर्ट होगी, डिलीट होगी, प्रॉपर्टी नेम चेंज हो जाएगा।
हम्म।
तो उस केस में हम कैप्शन नेम से चलेंगे। ती, तीसरा आता है आपका सीक्वेंस, जब पता ही नहीं हो कि कौन सा नंबर है, कौन सा सीट नेम है, कौन सा प्रॉपर्टी नेम है।
कैप्शन यूज करना।
जैसे एक फोल्डर है, सौ फाइलें है, एक एक करके सारा उठाना है, पता नहीं सौ फाइलों के सीट का नेम क्या क्या है, तो हम सीक्वेंस नंबर से उठा लेंगे, ठीक है।
ओके।
अब बात करते हैं आगे। तो सीट के कॉलिंग मेथड में एक आपके सामने आता है एक्टिव शीट। तो शीट की चार कॉलिंग मेथड है।
अब मुझे शीट ऐड करनी है तो लिखूंगा शीट्स डॉट ऐड, और जो शीट ऐड हुई है उसी को रिनेम करना है, तो जैसे एक्टिव वर्कबुक था ऐसे यहाँ पे एक्टिव शीट होता है। जो शीट ऐड होती है वही एक्टिव होती है।
हुँ।
Active sheet dot name equal to T T. हालांकि शीट नेम चेंज करना है आपको तो इस तरह से लिखेंगे शीट्स, पुराना नाम क्या है तो मान लीजिए शीट टू है और dot name equal to data, इसे दो डॉट पड़ गया, एक डॉट होना चाहिए,
ओके।
ठीक है।
Eight three.
लेकिन मुझे अगर data नाम का शीट ही चाहिए या डी टी नाम का शीट ही चाहिए तो sheets dot add dot name, जैसे हमने यहाँ पे sheet dot add dot save as किया था ना, सेम उसी तरह से नेम इक्वल
हम्म हम्म हम्म।
हुँ।
टू data, ठीक है।
तो सर ये शीट तो लास्ट में जोड़ता होगा ना, अगर ऑलरेडी है उसमें शीट।
नहीं, वो जो शीट जो भी होगा वो जो एक्टिव शीट होगा उससे पहले जोड़ेगा। मुझे शीट जो ऐड करना अपने हिसाब से ऐड करना है, तो शीट्स डॉट ऐड स्पेस दीजिए, अरे बिफोर आफ्टर, तो मुझे मान लीजिए कि
ओके। हम्म हम्म हम्म,
हुँ।
फरवरी से पहले जोड़ना है तो यहाँ पे लिखेंगे। अब यहाँ पे ऐसा नहीं कि आप यहाँ पे लिख दीजिए फैब, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि क्या पता फैब क्या है।
ओके।
मुझे बताना पड़ेगा कि शीट्स फैब, समझे,
ओके, एक बार और।
या फिर नंबर दे दीजिए कि भाई after two before after three before three जो भी। लेकिन मुझे सबसे लास्ट में ऐड करना है तो आप यहाँ पे कीजिए ऐड आफ्टर, यहाँ पे कॉमा दे दिए ताकि बिफोर स्किप हो गया, आफ्टर पे आ गए, और थ्री के जगह पे एक फॉर्मा लगा देंगे शीट्स डॉट काउंट।
हुँ।
तो काउंट क्या करेगा, टोटल शीट काउंट करके देगा, फिर शीट ऐड उसके लास्ट में लगाएगा।
ओके।
तो शीट ऐड करना सीख लिए, शीट रिनेम करना सीख लिए,
जी।
अब शीट डिलीट करना सीखते हैं।
हाँ जी।
जैसे शीट वन डॉट डिलीट। अब यहाँ पे मैं शीट वन ले लूं, शीट्स ले लूं, सीक्वेंस नंबर ले लूं, वो सिचुएशन के हिसाब से आप चूज कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो ये दिक्कत होगा।
हुँ।
शीट नेम अगर डॉट डिलीट किए तो आपको जैसे ही रन होगा माइक्रो, रन होते ही आपको एक छोटी सी प्रॉब्लम देगा ए, ठीक है सर। तो मैं डिलीट पे क्लिक करूंगा तो इसके नीचे एक रन होगा।
हुँ।
जब भी शीट डिलीट कर रहे हो तो यहाँ पे एक लगाएं, एप्लीकेशन की सेटिंग चेंज कर दें कि application dot display alert equal to false, ठीक है।
अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि मुझे शीट्स को मूव करना है, सीट वन डॉट मूव लिख दिए हम, तो ये क्या करेगा कि एक नई फाइल में शीट को मूव कर देगा। लेकिन शीट वन, यहाँ पे शीट वन डॉट मूव, और हम बोलते हैं कि भाई बिफोर या आफ्टर शीट्स data, तो data शीट से पहले मूव कर देगा, उठा के रख देगा इस तरह से, कोई इस तरह से उठा के रख देगा। लेकिन मेरे पास मुझे मूव करना है दूसरे फाइल में, बुक टू में, तो शीट वन डॉट मूव और यहाँ पे वर्क बुक्स और कौन सा बुक, तो बुक टू। अब बुक टू ओपन होना चाहिए, dot X L S X dot sheets, कौन सा शीट्स, तो मान लीजिए मुझे शीट थ्री से पहले करना है, शीट टू से पहले करना है, ठीक है।
to.
उसी तरह से कॉपी, तो अगर आपको सीट फाइल को कॉपी करना है, सीट को कॉपी करना है एक नई फाइल में, तो यहाँ पे कर दीजिए कॉपी। सीट को इसी फाइल में कॉपी करना है किसी सीट से पहले या बाद में, तो आप इस तरह के कोड लिखेंगे।
नहीं।
और किसी पर्टिकुलर फाइल के किसी सीट के पहले या बाद में, तो आप इस तरह से कॉपी करेंगे, ठीक है सर।
ठीक है सर।
हम्म,
तो हम सीट कॉपी कर लिए। अब बात करते हैं सीट को हाइड करना। हम यहाँ पे लिखते हैं sheet one dot visual equal to sheet hidden. तो जो नॉर्मल हाइड होता है ना यहाँ से, वो नॉर्मल हाइड करेगा ताकि कोई भी इसको अनहाइड कर ले, सिलेक्ट करके कोई भी अनहाइड कर ले। लेकिन अगर मैंने लिखा sheet one dot visual equal to very hidden, तो बाहर कोई भी हाइड नहीं कर पाएगा। हाइड करने का दो ही तरीका होगा, या तो मुझे कोड रन करने पड़ेंगे visual equal to sheet visual, या फिर उस पर्टिकुलर शीट को सिलेक्ट करके यहां से प्रॉपर्टी बार में उसको विजुअल करना पड़ेगा,
ओके।
ठीक है। अब शीट के अंदर पासवर्ड डालना है, तो यहाँ लिखते हैं सीट वन डॉट प्रोटेक्ट, तो यहाँ पे देते हैं पासवर्ड। अनप्रोटेक्ट करना है तो सीट वन डॉट अनप्रोटेक्ट और पासवर्ड, ठीक है।
ओके।
तो हम क्या करते हैं, एक फाइल को हम ऐड करते हैं, सेव करते हैं, सेव एज करते हैं, ओपन करते हैं, क्लोज करते हैं, एक्टिवेट कर डीएक्टिवेट करते हैं, प्रोटेक्ट अनप्रोटेक्ट करते हैं, यही करते हैं ना सर।
जी सर।
राइट।
और हम सीट को भी क्या करते हैं, एक सीट ऐड करते हैं, रीनेम करते हैं, मूव करते हैं, कॉपी करते हैं, डिलीट करते हैं, हाइड करते हैं, अनहाइड करते हैं।
तो बोले सर हम data तो लिखते हैं, तो data तो हम किसी सेल पे लिखते हैं ना, हम सीट पे तो नहीं लिख रहे हैं, data तो बी टू में लिखाया ना,
हम्म। जी। जी।
तो रेंज का पार्ट हो गया। अब इस कोड को ऐसे मैं बस समझा दिया तो ऐसे लिख के रन नहीं करेंगे। इसको रन करने के लिए आपको एक माइक्रो, एक एक अलग अलग माइक्रो बनाना है, ठीक है ना। जैसे sub C underscore one bracket open close, और यहाँ पे जैसे सीट प्रोटेक्ट का कोड चलाना है तो एक लाइन लीजिए और इसको चला के टेस्ट कर लीजिए, ठीक है, समझे सर?
हाँ सर, ठीक है।
तो ये सारे कोड जो मैंने समझाया ऐसे एक एक करके इसको रन कीजिए, फिर कोड के अंदर थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशंस कीजिए और करके प्रैक्टिस कीजिए। फिर कल की क्लास में हम आपके साथ जो है डिस्कस करेंगे एक प्रोजेक्ट। क्या डिस्कस करेंगे? प्रोजेक्ट।